कभी एनडीए का पलड़ा भारी तो कभी महागठबंधन का। इन सब के बीच 10 नवंबर की देर रात चुनाव आयोग द्वारा सभी 243 सीटों के परिणाम घोषित कर दिए गए हैं। इन परिणामों की घोषणा के साथ ही यह तय हो गया है कि बिहार में फिर से एक बार एनडीए की सरकार बनने जा रही है, पर नीतीश कुमार की पार्टी जदयू को बड़ा झटका लगा है। आइए जानते हैं इन चुनाव परिणामों में किसे फायदा हुआ और किसे नुकसान उठाना पड़ा। एनडीए को 125 और महागठबंधन को 110 सीटें हासिल हुई हैं, जबकि 8 सीटें अन्य को मिली हैं। 10 तारीख की देर रात चुनाव आयोग द्वारा इन परिणामों की घोषणा की गई है। हालांकि यह कोई प्रचंड बहुमत नहीं है, बल्कि एनडीए बहुमत के आंकड़े को महज तीन सीटों के मामूली अंतर से पार कर सका है। राजद एक बार फिर राज्य की सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरी है। हालांकि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की पार्टी को भारी नुकसान उठाना पड़ा है और जदयू के विधायकों की संख्या इकहत्तर से घटकर सीधे तैंतालीस पर आ गई है। वहीं BJP को बड़ा फायदा हुआ है। इस बार के चुनाव में BJP को इक्कीस सीटों का फायदा हुआ है और उसे कुल चौहत्तर सीटें मिली हैं। राजद इस बार भी सबसे बड़ा दल बनकर उभरा है और उसे राज्य में पचहत्तर सीटें हासिल हुई है। चिराग पासवान की पार्टी लोजपा बमुश्किल अपना खाता खोल पाई है और उसे सिर्फ एक सीट पर जीत मिल सकी है। महागठबंधन में आने से वाम दलों सीपीआई, सीपीएम और माले को भी इस बार बड़ा फायदा हुआ है। सीपीआई माले को इस बार 12 सीटों पर जीत दर्ज करने में सफलता मिली है, जबकि सीपीआई को दो और सीपीएम को भी दो सीटें हासिल हुई हैं। कांग्रेस को इस बार आठ सीटों का नुकसान हो गया है और उसे इस बार 19 सीटें ही मिल सकी हैं। हालांकि कांग्रेस इस बार 70 सीटों पर चुनाव लड़ रही थी, जबकि साल 2015 में वह मात्र 43 सीटों पर चुनाव लड़कर 27 सीटें जीतने में सफल रही थी। मुकेश सहनी की वीआईपी पार्टी को चार सीटें मिली है, जबकि जीतन राम मांझी की हम पार्टी को भी चार सीटें हासिल हुई हैं। हमको तीन सीटों का, जबकि वीआईपी को चार सीटों का फायदा हुआ है। सबसे चौंकाने वाला प्रदर्शन इस बार असदुद्दीन ओवैसी की एआईएमआईएम का रहा है। एआईएमआईएम को इस बार पाँच सीटें मिली हैं। उसे ये सभी सीटें सीमांचल के उन इलाकों में मिली हैं जो मुस्लिम बाहुल्य इलाके माने जाते हैं। एआईएमआईएम ने कई सीटों पर महागठबंधन का खेल भी बिगाड़ा है और उनके वोट में सेंध लगाने में सफलता हासिल की है। 2015 के पिछले चुनावों में एनडीए की ओर से BJP, हम, लोजपा आदि पार्टियां लड़ी थी, जबकि महागठबंधन की ओर से राजद, जदयू और कांग्रेस लड़ी थी। इस बार राजद और कांग्रेस एक साथ हैं और वाम दलों के साथ मिलकर उसने महागठबंधन बनाया है, जबकि जदयू इस बार BJP के साथ एनडीए की ओर से लड़ रही थी। इससे पहले कल पूरे दिन सभी पार्टी कार्यालयों में कभी जश्न तो कभी उदासी का माहौल चलता रहा। जब भी किसी दल को बढ़त मिल रही थी, उस दल के कार्यालय में खुशियां मना कार्यकर्ता खुशियां मनाने लगते थे और जिस दल की हार की संभावना आने लगती थी वहां मायूसी छा जाती थी। राजनीतिक दलों के दफ्तरों में मिठाइयाँ भी बटी, पटाखे भी चले और अंत अंत तक यह स्पष्ट नहीं हो रहा था कि आखिरकार किस दल की सरकार सूबे में बनने वाली है। इस कारण से हर दल ने अपने अपने अंदाज से खुशियाँ भी मनाई और मातम भी मनाया।